हेलो दोस्तों, Laptop Master में आपका स्वागत है। मैं आपका दोस्त निशांत आज फिर आपके सामने एक नई वीडियो एक नए laptop के साथ। देखिए, जो आज हम laptop लेके आए हैं उसके लिए मैं थोड़ा सा एक्साइटेड हूं, क्योंकि जिस प्राइस रेंज में lenovo ने, जी हाँ मैं आपको दिखा देता हूं, lenovo ने इस प्रोडक्ट को लॉन्च किया है वो प्राइस रेंज काफी बेटर है। कॉन्फ़िगरेशन भी आप देखेंगे तो आपको देख के मजा आ जाएगा। ideapadslim3 ये laptop जो lenovo आप लोगों के लिए लेके आए हैं ये काफी ही बेटर है प्राइस के रेंज में भी। अगर मैं आपको कहूं तो बहुत ज्यादा एक्साइटमेंट मैं आपको क्रिएट करना नहीं चाहूंगा। मैं आपको बता देता हूं, ये laptop को हम आज अनबॉक्स करेंगे, इसका बैक पैनल भी ओपन करके आपको दिखाएंगे। तो चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। आगे बढ़ने से पहले मैं आपको ये बता देता हूं, ये laptop हमें lenovoindia ने प्रोवाइड कराया है। करोल बाग में lenovo एक्सक्लूसिव स्टोर है KPNG टेक्नोलॉजीज, उसके थ्रू ये laptop हमें मिला है। ये laptop अनबॉक्स होने के बाद KPNG टेक्नोलॉजीज जो करोल बाग में है, इसके थ्रू lenovo के पास वापस चला जाएगा। दोस्तों अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, बेल आइकन जरूर प्रेस करा दीजिएगा। आगे भी आने वाले नए laptop की वीडियोस हम आपके लिए लेके आते रहेंगे। तो चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं, करते हैं laptop को अनबॉक्स। तो दोस्तों laptop हमने अनबॉक्स कर लिया है। इस बार हमने मैनुअल laptop के बॉक्स में ही छोड़ दिया, हर बार दिखाते थे, कोई पढ़ता तो था नहीं। देखिए ये है पावर कोड। हमेशा याद रखिए, जो भी कंपनी अपने laptop के साथ पावर कोड देती है वो काफी प्रीमियम क्वालिटी की होती है। जब भी आपकी पावर कोड खराब हो तो हमेशा जेन्युइन पावर कोड ही यूज करिएगा। मार्केट में पचास सौ रुपए की पावर कोड मिल जाती है, लेकिन वो आपके laptop को नुकसान पहुंचा सकती है। ये इसका पावर एडेप्टर है, 65 वाट का पावर एडेप्टर है। देखिए इसका पावर एडेप्टर बड़ा छुटकू सा होता है। अगर आप देखेंगे ना, नॉर्मली 65 वाट के बाकी कंपनी के एडेप्टर थोड़े से बड़े होते हैं, ये काफी छोटा स्लिम एडेप्टर मिलता है, राउंड पिन के साथ, यूएसबी या टाइप सी आपको इसमें नहीं है। तो चलिए दोस्तों laptop देखते हैं। laptop का अगर हम कलर की बात करेंगे तो आर्कटिक ग्रे कलर के साथ ये laptop आपको मिलता है। फाइबर बॉडी में आता है। बिल्ड क्वालिटी lenovo ने काफी बेटर करी है अपनी पहले से बिल्ड क्वालिटी की अगर हम बात करें तो। अगर हम बात करें ओपन करने की तो एक हाथ से ओपन नहीं हो पाया, हमें सपोर्ट की जरूरत पड़ी। अगर आपकी फिनिशिंग की बात भी करेंगे तो काफी स्मूथ फिनिशिंग के साथ lenovo ने ये laptop आपको दिया है। काफी वेट की अगर हम बात करेंगे तो वेट भी काफी रिड्यूस किया है। अप्रॉक्सीमेटली 1.55 केजी का ये laptop आपको मिलता है। स्लीकनेस भी आपको देखेंगे तो काफी स्लीक laptop है। बैक पैनल आप देखेंगे तो ये वेंटिलेशन है, रबड़ पॉइंट्स दे रखे हैं। बैक पैनल में आपको पता चल जाता है कि इसकी जो ये बैक पैनल है ये फाइबर बॉडी के अंदर है।
ओपन करके देखते हैं वॉबलिंग का क्या कंडीशन है। तो देखिए laptop की वॉबलिंग की अगर हम बात करें तो है तो सही, लेकिन बहुत कम है। ऐसा बहुत ज़्यादा वॉबलिंग इसमें आपको देखने के लिए नहीं मिलती है। 160 180 डिग्री तक आपका ये जो पैनल है जाता है। 180 डिग्री का बहुत फ़ायदा नहीं होता है फिर भी, लेकिन lenovo अपने अधिकतर laptop के साथ ये फीचर देता है। तो चलिए दोस्तों laptop के हम पोर्ट्स देखते हैं, फिर देखेंगे laptop की कॉन्फ़िगरेशन। laptop के राइट साइड में आपको सबसे पहला जो मिलता है चार्जिंग के लिए है पोर्ट, उसके बाद मिलता है एक यूएसबी 3.2 जेन 1, एक हमारा लेफ्ट में एक राइट में। उसके बाद आपको मिलता है HDMI 1.4 आपका टीवी या एलईडी प्रोजेक्टर्स कनेक्ट करने के लिए। उसके बाद आपको मिलता है टाइप सी 3.2 जेन 1 जो डाटा ट्रांसफर सपोर्ट करता है और पावर डिलीवरी और डिस्प्ले पोर्ट भी 1.2 आपका सपोर्ट करता है। उसके बाद एक आपको दिखाई देता है हेडफोन माइक्रोफोन कॉम्बो जैक 3.5 mm का आपके हेडफोन माइक को कनेक्ट करने के लिए। laptop के लेफ्ट साइड में देखेंगे तो हमें दो पोर्ट देखने को मिलते हैं, जिसमें से एक है कार्ड रीडर और एक आपको मिलता है यूएसबी 3.2 जेन 1। चलिए दोस्तों देखते हैं laptop की कॉन्फ़िगरेशन क्या है। कॉन्फ़िगरेशन में हमारी हमेशा बात होती है सबसे पहले प्रोसेसर की। देखिए थर्टीन जनरेशन प्रोसेसर है Intel core i five one three four two zero H. जी हाँ, तेरह चार सौ बीस एच इसमें आपको प्रोसेसर मिलता है। नॉर्मली आपने देखा होगा एच प्रोसेसर सिर्फ और सिर्फ गेमिंग लैपटॉप्स के अंदर आता है, लेकिन lenovo ने अपने ideapad slim 3 सीरीज के अंदर भी आपको एच प्रोसेसर दिया है। जी हाँ, बेस स्पीड 2.1 गीगाहर्ट्ज है, कोर्स है 8, और इसमें आपको 8 कोर में आपको बता दूं चार एफिशिएंट कोर हैं, चार परफॉर्मेंस कोर हैं। हम देखते हैं नॉर्मली आई फाइव के अंदर आपको जो हमने पहले भी आई फाइव थर्टीन जनरेशन जो तेरह पैंतीस यू प्रोसेसर आता है उसमें 10 कोर होते हैं, लेकिन उसमें दो परफॉर्मेंस कोर होते हैं, 8 एफिशिएंट कोर होते हैं। लेकिन इसके अंदर 8 कोर है जिसमें 8 एफिशिएंट है, चार आठ सॉरी आठ कोर हैं जिसमें चार एफिशिएंट है और चार परफॉर्मेंस कोर हैं। तो आप यहाँ बिल्कुल भी कंफ्यूजन में बिल्कुल मत आइएगा कि 10 कोर का बेटर है या 8 कोर का बेटर है। यहाँ आप देखिएगा परफॉर्मेंस कोर कितने हैं। इसमें चार परफॉर्मेंस कोर हैं। जैसे इसकी बेस स्पीड 2.1 गीगाहर्ट्ज है और मैक्सिमम टर्बो बूस्ट फ्रीक्वेंसी 4.6 गीगाहर्ट्ज है, तो जो चार परफॉर्मेंस कोर हैं उनकी perform maximum turbo boost frequency जो है 4.6 है। एफिशिएंट कोर की जो मैक्सिमम इसमें फ्रीक्वेंसी 3.4 गीगाहर्ट्ज तक ही रहती है। तो यहाँ पे आप बिल्कुल भी कंफ्यूज में मत आइएगा। अगर हम लॉजिकल प्रोसेसर की बात करेंगे तो 12 है और L3 कैशे की बात करेंगे तो वो भी 12 एमबी की कैशे आपको इसमें मिलती है। आइए मेमोरी की बात करते हैं। सोलह जीबी की रैम है, L P D D R five forty eight hundred megahertz की आपको इसमें रैम मिलती है। देखिए वैसे तो हमें पता है चल गया है कि इसमें आप इनबिल्ट रैम है या सोल्डर रैम है। आप यहां से भी देख सकते हैं, यहाँ पे रो ऑफ चिप्स लिखा हुआ है, यानी इसमें सोल्डर्ड रैम है। अगर डिम लिखा हुआ होता तो इसके अंदर आप जो स्ट्रिप है वो लगा सकते थे, रिमूव कर सकते थे, लेकिन इसमें आप नहीं कर सकते। आपको laptop ओपन करके भी दिखाएंगे बैक पैनल, उस पर भी आपको पता चल जाएगा।
एसएसडी की बात करेंगे तो माइक्रॉन की आपकी 512 जीबी की इसमें एसएसडी लगी हुई है, 4.7 जीबी की इसमें आपको कैपेसिटी मिलती है। ग्राफिक्स देखिए, मैं यहाँ पे lenovo से यही कहूँगा कि जब आपने इसमें सोल्डर रैम दी है, 16 जीबी रैम दी है, तो आप इजीली इसके अंदर Intel आइरिस ग्राफिक्स दे सकते थे, लेकिन उन्होंने Intel यूएचडी ग्राफिक्स दिया है, जो बहुत ही बेसिक ग्राफिक्स होता है, जो शेयर्ड जीपीयू पे वर्क करता है। शेयर्ड जीपीयू मेमोरी बेसिकली 7.9 जीबी है। तो इसलिए मैं यहाँ पे थोड़ा सा खुश नहीं हूं कि Intel आइरिस एक्सी ग्राफिक्स नहीं दिया। लेकिन आप ये मत सोचिएगा कि अगर Intel आइरिस ग्राफिक्स नहीं दिया, इसकी बाकी अगर हम प्रोसेसर देखें या रैम देखें और इसकी प्राइसिंग देखें तो ये laptop बहुत बेटर है। अभी हम लास्ट में इसके बारे में डिस्कशन करेंगे। जो वॉइस कॉन्फ़िगरेशन की अभी आप सुन रहे थे वो हमने इसी laptop के माइक से रिकॉर्ड करी थी, जिससे आपको इसके माइक की क्वालिटी भी पता चल जाए। इसमें आपको 15.6 इंचेस का full H D I P S enable display आपको इसमें मिलता है, जिसका रेजोल्यूशन 1920 बाय 1080 है। अगर हम nits की बात करेंगे तो 300 nits है और Anti Glare स्क्रीन आपको इसमें मिलती है। जो कैमरा है इसका 1080p full HD camera मिलता है विद Privacy Shutter. इसमें आपको 15.6 इंचेस का फुल साइज बैकलिट कीबोर्ड मिलता है न्यूमेरिक कीपैड के साथ। तो दोस्तों समय आ गया laptop का बैक पैनल ओपन करने का। तो आइए चलिए करते हैं laptop का बैक पैनल ओपन। तो दोस्तों laptop हमारा ओपन हो गया है बैक पैनल, तो आइए देखते हैं इसके पार्ट्स। तो दोस्तों देखिए laptop में नॉर्मली अगर आप सोच रहे होंगे एच प्रोसेसर है, दो फैन होने चाहिए, लेकिन इस laptop में आपको lenovo ने एक ही फैन दिया है एच प्रोसेसर के बाद, लेकिन काफी हैवी फैन है। यहाँ आपका प्रोसेसर लगा हुआ है जो हीट सिंक के थ्रू कनेक्टेड है फैन के साथ। यहाँ आपकी रैम है, रैम ऑन बोर्ड रैम है, आप इसको अपग्रेड नहीं कर सकते, सोल्डर्ड रैम आपको इसमें लगी हुई है। यहाँ हमने जो देखी थी एसएसडी 512 जीबी की, एसएसडी आप अपग्रेड कर सकते हैं, इसको रिमूव करके आप वन टीबी की लगा सकते हैं, लेकिन इसको रिमूव करना पड़ेगा, आप एडिशनल इसमें एसएसडी नहीं लगा सकते। वाईफाई आपको मिलता है, ये देखिए साथ में आपको Wi-Fi 6 है, ब्लूटूथ 5.1 इसमें लगा हुआ है। ये बैटरी है 47 वर्क आवर्स की बैटरी है, 3 सेल की बैटरी आपको दिखाई दे रही है। इसमें दो स्पीकर्स लगे हुए हैं, दो वाट के, 2 वाट का स्पीकर है जिसमें आपको, इसमें आपको lenovo ने दिया है। ये आपका मदरबोर्ड आपको दिखाई दे रहा है, मदरबोर्ड काफी छोटा हो चुका है पहले से, और इसमें आपको सीमोस बैटरी भी दिखाई दे रही है जो नॉर्मली आजकल इनबिल्ट होती है, इसके अंदर आपको दिखाई दे रही है सीमोस बैटरी। आज हमने अनबॉक्स किया Lenovo IdeaPad Slim 3 i5 configuration 13 generation में H प्रोसेसर के साथ, 16 जीबी रैम और 512 जीबी SSD।
देखिए, अगर हम इस laptop की बात करेंगे तो ये laptop जिस रेंज में, प्राइस रेंज में lenovo ने लॉन्च कर रखा है वो परफेक्ट है। इस प्राइस रेंज के अंदर ये laptop आपको इस कॉन्फ़िगरेशन के अंदर आपको मार्केट में नहीं मिलेगा। देखिए, अगर मैं बिल्ड क्वालिटी की बात करूं या प्रोसेसर, देखिए एच प्रोसेसर इसके अंदर जो है इस laptop को खास बनाता है, क्योंकि इस रेंज के अंदर आप किसी और ब्रांड में देखेंगे तो आपको यू प्रोसेसर मिलेगा। जी हाँ, आपको इसमें एच प्रोसेसर मिलता है। एक जरूर कमी है कि Intel आइरिस ग्राफिक्स भी नहीं दिया, लेकिन मैं आपको ये बताऊंगा कि Intel आइरिस ग्राफिक्स हमें यूज आता है, हमें एडिटिंग में या डिजाइनिंग में वो भी बहुत खास नहीं हो पाता, क्योंकि अगर आप प्रोफेशनली यूज करेंगे तो आपको हमेशा डेडिकेटेड एनवीडिया ग्राफिक्स की जरूरत पड़ेगी, आरटीएक्स की या 1650, 3050 इस ग्राफिक्स की आपको जरूरत पड़ेगी। तो अगर मैं इसकी बात करूं तो अगर इसमें आप कहेंगे कि फिंगरप्रिंट, वो इसमें नहीं दिया है। मैं आपको पहले ना प्राइस रेंज की भी बात कर लेता हूं क्योंकि आप कंफ्यूज रहेंगे। ये मार्केट में आपको 60,000 के अप्रॉक्स laptop मिल जाएगा। जी हाँ, आई फाइव थर्टीन जनरेशन एच प्रोसेसर के साथ सोलह जीबी रैम है। इसके कंपेयर में आपको कोई और ब्रांड इस प्राइस रेंज में ये क्वालिटी नहीं ऑफर कर रहा है, बहुत ही बेटर प्राइसिंग के अंदर। अब आपकी वर्किंग इसमें देखिए, अकाउंटिंग आप कर सकते हैं, आप इसमें ऑफिस वर्क कर सकते हैं। अगर आप कोरल ड्रॉ या फोटोशॉप भी चलाना चाहें तो चला सकते हैं, लेकिन आप प्रोफेशनली तौर पे नहीं चला पाएंगे। गेमिंग आप बेसिक गेमिंग कर पाएंगे, हाई एंड गेमिंग आप इसमें भी नहीं कर पाएंगे। तो दोस्तों, अगर आपको ऑफिस वर्क के लिए लेना है, आपको अगर अपनी ऑनलाइन क्लासेस लेनी है तो ये laptop परफेक्ट है। आई थ्री भी आप ले सकते हैं, लेकिन ये आई फाइव है, उससे बेटर परफॉर्मेंस देगा। आप coding या प्रोग्रामिंग भी इस laptop पे कर सकते हैं। सबसे जो खास बात है इस laptop की, जो इसको अलग करती है औरों से, lenovo इसमें आपको वन ईयर की ऑन साइट वारंटी तो देता ही है, साथ में वन ईयर की एक्सीडेंटल डैमेज प्रोटेक्शन भी देता है। जी हाँ, आप ये पूछेंगे कि one year accidental damage protection का मतलब क्या हुआ। Laptop एक साल तक आपका टूट भी गया तो भी lenovo आपको इसके पार्ट की रिप्लेसमेंट देगा विदाउट एनी चार्जेस। जी हाँ, lenovo इसके साथ आपको one year accidental damage protection देता है। पहले lenovo टू इयर्स की वारंटी देता था जिसमें डैमेज की वारंटी नहीं होती थी। Lenovo ने उसमें दो साल की जगह एक साल कर दिया, लेकिन डैमेज वारंटी एड ऑन कर दी है। अगर आप lenovo के laptop परचेज करना चाहते हैं तो हमने डिस्क्रिप्शन में कुछ एक्सक्लूसिव स्टोर जो दिल्ली के अंदर है उनके नंबर और एड्रेस उसमें मेंशन कर रखे हैं। और अगर करोल बाग में जहां से हमें ये laptop मिला है, आप यहाँ पे भी एक बार जरूर देख सकते हैं। एटलीस्ट प्राइस एक बार आप जरूर लीजिएगा, आपको डेफिनेटली बेटर प्राइस मिल जाएगा। तो दोस्तों, ये वीडियो हमें कैसी लगी कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो लाइक जरूर कर दीजिएगा, और अगर अभी तक हमारा आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर जरूर करिएगा, बेल आइकन जरूर प्रेस कर दीजिएगा, जिससे आगे आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। तो दोस्तों, यहाँ तक यानी कि वीडियो के अंत तक हमारे साथ बने रहने का बहुत बहुत धन्यवाद। मिलेंगे अगली वीडियो में किसी नए laptop के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।